अस्सलाम वालेकुम, हम उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। हम अपनी हर वीडियो में आपको अपनी ग़िज़ा को समझकर खाने की तलकीन करते हैं।
अगर हम अपनी ग़िज़ा को समझकर खाएंगे तो हम बहुत सी बीमारियों से महफूज
रह सकेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल sheeny's corner को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। आज की वीडियो में आप जानेंगे कि वो
कि रात को लौंग का पानी पीने से आपके जिस्म को कौन से फ़वाइद हासिल हो सकते और इस पानी के मुज़िर असरात क्या हो सकते हैं। फ़वाइद। लौंग के पानी में एनाल्जेसिक असरात होते हैं जो रोज़मर्रा के दर्द और दर्द को कम करते हैं। ये आमतौर पर सर दर्द और दर्द शक़ीक़ा को दूर करने के लिए इस्तेमाल होता है। ताहम लौंग के पानी की साबित शुदा तासीर दांतों के मसाइल, पट्ठों की सोजिश, गुठी और यहाँ तक कि माहवारी के दर्द की वजह से होने वाले दर्द को भी कम करती है। लौंग का पानी आपके हज़म में आपकी मदद कर सकता है। इसमें यूजीनोल है, जो कि एक मुरक्कब है जो थूक की पैदावार को बढ़ाने और मैदे की हरकत को बेहतर बनाने में मदद करता है। लौंग का पानी मतली, उल्टी, इसहाल और पेट के अल्सर को भी कम कर सकता है। लौंग का पानी आपको एंटीऑक्सीडेंट्स, विटामिन्स और मादनियात फराहम करके आपके मुदाफ़ती निज़ाम को बढ़ा सकता है। लौंग manganese, calcium, magnesium, vitamin K और विटामिन ए स्क्वायर से भरपूर होती है। ये ग़िज़ाई अज्जा आपके जिस्म में इन्फेक्शन, सोजिश और ऑक्सीडेटिव तनाव से लड़ने में मदद कर सकते हैं। लौंग का पानी हड्डियों के बड़े पैमाने और कसाफत में इजाफा करके सेहतमंद हड्डियाँ बनाने में आपकी मदद कर सकता है। मैंगनीज एक मादनियात है जो हड्डियों की तश्कील और देखभाल के लिए ज़रूरी है। लौंग का पानी ऑस्टियोपोरोसिस को भी रोक सकता है। ये एक ऐसी हालत है जो हड्डियों के गिरने और फ्रैक्चर का सबब बनती है। लौंग का पानी खून की गर्दिश को बेहतर बनाकर और मुहासों को रोकने के ज़रिए आपको सेहतमंद जल्द हासिल करने में मदद कर सकता है। लौंग में सोजिश और एंटीबैक्टीरियल खसूसियात हैं जो आपकी जल्द पर सूजन, लाली और इन्फेक्शन को कम कर सकती हैं। लौंग का पानी कोलाजन की तरकीब और जल्द की लचक को भी फ़रोग़ दे सकता है। अब हम बात करते कि उसके क्या मुज़िर असरात भी हैं। लौंग का पानी कुछ लोगों में एलर्जिक रद्द अमल का सबब बन सकता है। अलामात में सांस लेने में दुश्वारी, चेहरे, होंठों, ज़बान या गले का सूजन शामिल हो सकते हैं। अगर आपको उनमें से कोई अलामत महसूस होती है तो लौंग का पानी इस्तेमाल करना बंद कर दें और फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद हासिल करें। लौंग का पानी मैदे के मसाइल जैसे सीने की जलन या इसहाल का सबब बन सकता है। इसकी वजह यह है कि लौंग का पानी आपके मैदे और आंतों के स्तर को परेशान कर सकता है। इससे बचने के लिए लौंग का पानी एतदाल में और खाने के साथ पिएं।
लौंग का पानी यूजीनुल मवाद की वजह से खून को पतला करने के असरात का सबब बन सकता है। इसका मतलब है कि लौंग का पानी खून के जमने में मदाखलत कर सकता है और खून बहने का ख़तरा बढ़ा सकता है। अगर आपको खून बहने का अर्ज़ा है या आप खून पतला करने वाली दवाएं ले रहे हैं तो लौंग का पानी पीने से पहले अपने डॉक्टर से मशवरा करें। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको रात को लौंग का पानी पीने के फ़वाइद और मुज़िर असरात को समझने में मदद मिलेगी। बराह करम नोट करें कि ये तिब्बी मशवरा नहीं है और आपको कोई भी नया इलाज आजमाने से पहले हमेशा अपने डॉक्टर से मशवरा करना चाहिए। आइए अब हम जानते हैं कि इसको कैसे बना सकते हैं। लौंग का पानी एक ऐसा मशरूब है जो लौंग को पानी में भिगोकर बनाया जाता है और ये लौंग के तिब्बी फ़वाइद से लुत्फ़अंदोज़ होने का एक मौसर तरीन तरीका है। ये दंत के दर्द को दूर करने, क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाने, अमल इंहज़ाम को बेहतर बनाने और तनाव को कम करने में मदद कर सकता है। लौंग का पानी बनाने के मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं, लेकिन यह एक आसान तरीक़ा है जिसे आप आज़मा सकते हैं। एक बर्तन में दो कप पानी उबालें। उबलते हुए पानी में दस से बारह पूरी लौंग डालें और आहिस्ता से हिलाएं। आंच को कम करें और मिक्सचर को दस से पंद्रह मिनट तक उबालने दें। आंच बंद कर दें और लौंग निकालने के लिए पानी को छान लें। गर्म या ठंडा अपने लौंग के पानी से लुत्फ़ उठाएं। अगर आप चाहें तो मिठास के लिए शहद या चीनी भी शामिल कर सकते हैं। हम एक दिन में ये पानी कितना इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका कोई कती जवाब नहीं है कि आपको रोज़ाना कितना लौंग का पानी पीना चाहिए, क्योंकि मुख्तलिफ़ ज़राए से मुख्तलिफ़ सिफारिशात हो सकती हैं। ताहम कुछ उमूमी हिदायत ये हैं। रोज़ाना दो से तीन कप लौंग का पानी पिएं, तरजीह खाने से पहले या खाली पेट। अगर आप हामिला हो, दूध पिला रही हो, लौंग से एलर्जी हो या खून बहा रहा हो या जिगर या गुर्दे का मसला हो तो लौंग का पानी ना पाएँ। लौंग का पानी पीने से पहले अपने डॉक्टर से मशवरा करें अगर आप कोई दवाएं ले रहे हैं, ख़ास तौर पर खून को पतला करने वाली एंटीकोगुलेंट या एंटीप्लेटलेट। लौंग का पानी एक कुदरती इलाज है जो कि बहुत से सेहत के फ़वाइद पेश कर सकता है, लेकिन उसे एहतियात और एतदाल के साथ इस्तेमाल करना चाहिए। कोई भी नया हर्बल इलाज शुरू करने से पहले हमेशा अपने डॉक्टर से मशवरा करें। मुझे उम्मीद है कि ये मालूमात आपकी मदद करेगी।
हम उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी।
कि आपको आज की ये
कमेंट में अपनी राय का इजहार करें और हमें बताएं
कि आप किस किस टॉपिक पे वीडियो।
देखना चाहते हैं। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।